Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, अभी जो ट्रायोलॉजी चल रही है वो Skyline की ट्रायोलॉजी चल रही है, जिसका फर्स्ट पार्ट 2010 में आया था, जो कि ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। और आज हम बात करने वाले हैं इस ट्रायोलॉजी के सेकंड मूवी की, जो कि 2017 में आई थी। लास्ट मूवी के अंदर हमने देखा था कि कैसे एलियन मदरशिप अपने साथ में जेरेड और एलन को ले गई थी। एलन जो कि प्रेग्नेंट थी उसे छोड़ दिया गया था, लेकिन जेरेड का दिमाग एक एलियन के अंदर डाल दिया गया था। इसी कंटिन्यूटी को आगे कैरी फॉरवर्ड करते हुए सेकंड मूवी की शुरुआत होती है। मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक रोज नाम की लड़की दिखाई जाती है जो कि स्पेसशिप के अंदर थी। स्पेसशिप से उस लड़की को बाहर लेके आया जाता है क्योंकि उस लड़की की तबीयत काफी ज्यादा बिगड़ गई थी। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है एक मार्क नाम के आदमी पे, जो कि अपने बेटे टेड को एक पुलिस स्टेशन के अंदर से छुड़वाने आया था। ट्रेन के मारापीटी के कारण उसे पुलिस स्टेशन में लाया गया था। मार्क इन चीजों से काफी परेशान हो गया था क्योंकि कई बार ये चीजें रिपीट हो रही थी कि उसके बेटे को मारपीट के कारण पुलिस स्टेशन में भेजा जाना था। इस बार मार्क खुद आके पुलिस ऑफिसर को कहता है कि इस बार तुम मेरे बेटे को अंदर ही रखो। वही ऑफिसर मार्क को समझाता है कि शायद तुम्हें तुम्हारे बेटे से इतनी सख्ती नहीं करनी चाहिए, बल्कि उसे बैठ के समझाना चाहिए, हो सकता है वो तुम्हारी बात मान जाए। मार्क और ट्रेंट दोनों ही अपने घर की तरफ निकल रहे थे। स्टार्टिंग में जो हमें लेडी दिखाई गई थी रोज, वो असल के अंदर मार्क की बीवी थी और मार्क के हाथ में उसी की अंगूठी थी। रोज अब मारी गई थी, वो जिंदा नहीं थी। मार्क की लाइफ में ट्रेंट के अलावा और कोई नहीं था। पता चलता है कि आगे जाके ट्रेन को एक बहुत बड़ा सा झटका लगा है और ट्रेन रुक जाती है। मार्क आगे जाके पूछता है कि हुआ क्या है और इसी के साथ में रेलवे ऑफिस में भी कॉल किया जाता है कि आखिर ये ट्रेन क्यों रुकी थी। अभी तक भी जब ट्रेन स्टार्ट नहीं हुई थी तो सारे लोग नीचे उतर जाते हैं और मार्क भी आगे बढ़ने लगता है। ट्रेंट एक लड़की के साथ में आगे की तरफ निकल रहा था और तभी वहाँ पे नीली रोशनी आ जाती है, जिससे कि ये दोनों ही उन एलियंस की तरफ खींचे चले जा रहे थे। लेकिन मार्क बिल्कुल ठीक टाइम पे आके अपने बेटे को बचा लेता है। ट्रेंट कुछ वक्त तक तो परेशान था, लेकिन कुछ ही देर बाद में वो ठीक भी हो जाता है। जिसके बाद हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है। पिछली मूवी की तरह इस मूवी के अंदर भी सारे लोग वापस से इस ब्लू कलर की रोशनी के पीछे खींचे चले जा रहे थे। मार्क जब बाकी लोगों को टनल के रास्ते से आगे लेके जा रहा था तभी पता चलता है कि वही पुलिस ऑफिसर उनके सामने खड़ा था। इनके साथ एक और आदमी था जो कि अंधा था। ब्लू कलर की रोशनी का उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा था। टनल से पार करते हुए जब ये सारे लोग बाहर की तरफ आते हैं तो इन्हें पता चलता है कि अब तक एलियंस ने इस पूरे शहर को एक बार फिर से खराब कर दिया है। एयरफोर्स भी अपने न्यूक्लियर मिसाइल के साथ में रेडी थी और एलियन की स्पेसशिप पे वो हमला भी करते हैं। एक बहुत बड़े धमाके के कारण वो टनल भी टूट जाती है जिसमें ये सारे लोग थे। कई सारे लोग मारे जाते हैं लेकिन कुछ लोग बच जाते हैं। इस समय एक बहुत बड़ा एलियन इनके सामने आ गया था जो कि उसी पुलिस ऑफिसर को अपने अंदर खींच लेता है। मार्क जिसके बाद उस पर शूट करना शुरू करता है और वो एलियन नीचे गिर जाता है, लेकिन वो एलियन अभी भी मरा नहीं था क्योंकि पास ही में खड़ी एक लड़की के दिमाग को वो वापस से अपनी बॉडी के अंदर लगा लेता है और एक्टिवेट होकर सब पे अटैक करने लगता है। मार्क और बाकी के लोग कार के सहारे से ऊपर आने की कोशिश करते हैं। मार्क को पता चलता है कि पीछे से एलियन भी ऊपर की तरफ ही आ रहा है। इसी के कारण जो एलियन कार के ऊपर चढ़ रहा था मार्क उसी कार को धक्का दे देता है, जिससे कि वो एलियन भी नीचे जाके गिरता है और एक बहुत बड़े ब्लास्ट के साथ में वो एलियन वहीं पे मर जाता है। बाहर आने के बाद में सारे लोगों को पता चलता है कि मदर स्पेसशिप अपने आप को ठीक कर रही है। इसी के कारण सारे लोग किसी सेफ जगह पे जाने के लिए भागते हैं, जिसके बाद में एक के बाद एक बहुत बड़े बड़े से एलियन इनका रास्ता रोकते हैं और आखिर के अंदर आके सारे के सारे पकड़े जाते हैं। स्पेसशिप में आने के बाद अब हमें यहाँ का लीडर दिखाया जाता है जो कि मदर एलियन शिप को चला रहा था। इस एलियन स्पेसशिप के अंदर एलियंस के साथ में एलियन रोबोट्स भी थे जो कि बहुत बड़े बड़े थे और कुछ एलियंस ऐसे थे जो कि डीएक्टिवेट थे। वो इंसानों का दिमाग लेके खुद को एक्टिवेट कर रहे थे। मार्क भी बाकी सारे लोगों के साथ में ही था। उसे जैसे ही होश आता है तो वो अपने बेटे को ढूँढने के लिए जाता है। मार्क देखता है कि उसके सामने उसके बेटे को एक एलियन ने पकड़ लिया है, जो कि उसका दिमाग ऑलमोस्ट निकालने वाला है। इसी कारण मार्क उस पर गोलियां चलाना शुरू कर देता है। इतनी ही देर में सारे एलियंस का ध्यान पड़ता है और यहाँ पे काफी सारे एलियंस आ जाते हैं। लेकिन तभी यहाँ पे एक ऐसा एलियन आता है जो कि बाकी एलियंस को मारने लगता है और मार्क की भी जान बचा लेता है। पता चलता है कि इस एलियन की आंखें लाल है, ये और कोई नहीं बल्कि जेरेड था। जेरेड अभी भी इंसानों वाली बातों को बिल्कुल नहीं भूला था, बल्कि उसके दिमाग में अभी भी अपनी पुरानी यादें ही थी। जेरेड मार्क को अपने पीछे आने के लिए कहता है क्योंकि जेरेड को शायद पता था कि उसके बेटे को कहाँ रखा गया है। मार्क आगे जाते वक्त कुछ ऐसी चीज देखता है जो कि शायद इन एलियंस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। एक ऐसा गोला जो कि पूरी तरीके से ब्लू कलर की रोशनी से भरा था। जेरेड मार्क को अपनी बीवी एलन के पास में लेके जाता है जो कि प्रेग्नेंट थी। एलन मार्क के आते ही जेरेड के बारे में बताती है कि कैसे वो एलियन उसका हस्बैंड था और इस एलियन के अंदर उसके हस्बैंड का दिमाग है, इसी के कारण वो मार्क की भी मदद कर रहा है। इसी के साथ में वो ये भी बताती है कि जैसे जैसे ब्लू कलर की रोशनी उसके ऊपर पड़ी थी और उसके बच्चे के ऊपर पड़ी थी तो ये बच्चा अपने आप बढ़ने लगा है। और उसी समय एलन वहाँ एक बच्ची को जन्म देती है, लेकिन एलन बच नहीं पाती, वो वहीं मर जाती है। इस छोटी बच्ची का जन्म सिर्फ तीन महीने के अंदर हो गया था। इस बच्ची का म्यूटेशन काफी तेजी से हुआ था क्योंकि उसके ऊपर एलियंस लाइट गिरी थी। यहाँ जेरेड मार्क से वादा करता है कि वो कुछ भी करके ट्रेंट को ढूंढ लेगा, यानी कि उसके बेटे को ढूंढ लेगा, जिसके बदले में मार्क भी वादा करता है कि वो जेरेड की बेटी का ध्यान रखेगा। जेरेड मार्क को अपने साथ पीछे पीछे लेकर आता है जहाँ पे ये कंट्रोल रूम के अंदर पहुंच गए थे। मार्क को अब यहाँ पे अगर जिंदा रहना है तो उसे लड़ना भी पड़ेगा, इसी के कारण जेरेड उसे एक वेपन देता है ताकि वो भी एलियन से लड़ सके। अब यहाँ पे एलियंस का लीडर पहुंच जाता है क्योंकि इनके स्पेसशिप के अंदर जो बच्ची हुई थी वो एक बहुत ही खास किस्म की बच्ची थी, लेकिन जेरेड तब तक मार्क को इस जगह से काफी दूर भेज चुका था और जेरेड उसे लीडर से फाइट करने लगता है। इस फाइट के अंदर जेरेड बुरी तरीके से घायल हो गया था और वो लीडर उस बच्ची को ढूंढने के लिए निकल जाता है। आखिर वो बच्ची इतनी स्पेशल क्यों है यह हमें मूवी के लास्ट तक पता चल जाएगा। मार्क उस जगह पे पहुंच गया था जहाँ पे उसका बेटा ट्रेंट था और बाकी सारे एलियंस भी थे। वो अपने बेटे को बचाने में काफी देरी कर चुका था क्योंकि एक एलियन ट्रेंट को पकड़ के अपनी बॉडी के अंदर डाल देता है, यानी कि उसका दिमाग अब इस्तेमाल हो चुका था। मार्क इस चीज से बहुत ज्यादा दुखी होने लगता है और इतनी ही देर में बच्ची को लेने के लिए एलियंस का लीडर भी पहुंच जाता है। जेरेड को अब अपनी बेटी को बचाना था, इसी के कारण वो एक बॉम्ब को एक्टिवेट कर देता है जिससे कि स्पेसशिप का एक हिस्सा काफी ज्यादा टूट फूट जाता है। वो स्पेसशिप अब जाके सीधा जंगल में गिरती है। मार्क अभी तक बिल्कुल ठीक था, जिसके बाद सीन दो भाई बहन के ऊपर शिफ्ट होता है, सुआ और कनाया। शिप जैसे ही क्रैश होती है तो ये दोनों शिप की तरफ बढ़ते हैं, जहाँ पे सुआ को वही गोल जहाँ पे सुआ को वही ब्लू कलर का बॉल मिलता है जो कि हमने पहले भी देखा था। उसे वो संभाल के अपने बैग में रख लेती है। मार्क उस बच्ची के साथ में आगे बढ़ता है और उसके साथ उसका दोस्त भी था, लेकिन घायल होने के कारण वो मर जाता है। पता चलता है कि वो बच्ची इतनी जल्दी बढ़ रही है कि वो बहुत जल्दी दो महीने की हो गई। आगे जाने के बाद में सुवा और कनाया भी इनके साथ हो जाते हैं, जिन्हें समझ में आ गया था कि ये बच्ची कुछ तो स्पेशल है। वो बच्ची बढ़ती बढ़ती तीन साल की बच्ची में बदल गई थी। सुवा, कनाया, मार्क और इस बच्ची के साथ में एक ऐसी जगह पे पहुंचते हैं जहाँ पे एलियन से छुपने के लिए और भी लोग रह रहे थे। यहाँ एक साइंटिस्ट भी था जो कि बच्ची के आते ही उस पर टेस्ट करना शुरू करता है। टेस्ट के सैंपल से पता चलता है कि ये बच्ची एक हाइब्रिड है, इंसान और एलियन का। कनाया आगे बढ़ती है और उस बच्ची को मारना चाहती थी, लेकिन मार्क उसे ऐसा करने से रोकता है और मदरशिप के अंदर मिले एलन और जेरेड के बारे में बताता है और ये भी बताता है कि इस बच्ची को अभी तक कुछ पता भी नहीं है, तो आखिर इस बच्ची को मारने का क्या मतलब बनता है। जब वो डॉक्टर कनाया से मिले हुए ब्लू कलर के बॉल को देखता है तो उसे पता चलता है कि ये वही चीज है जो कि एलियन का मेन पावर सोर्स है। इससे ही वो सारे इंसान को अपने वश में कर रहे थे। ये इतना ज्यादा बड़ा पावर सोर्स है जिससे कि एलियन अपने शिप को भी चला रहे थे। इंसानों का ब्लड इससे काफी अच्छी तरीके से रिएक्ट कर रहा था। इंसानों का डीएनए और इस पावर सोर्स का डीएनए आपस में मैच कर रहा था। हार्पर बताता है कि हजारों साल पहले ये एलियंस यहाँ पर आए थे और उन्होंने इंसानों को बनाया क्योंकि वो उनके दिमाग का इस्तेमाल एनर्जी सोर्स की तरह कर रहे थे। इसी कारण एलियंस को जब भी इंसानों के दिमाग की जरूरत पड़ती यानी कि पावर सोर्स की जरूरत पड़ती तब वो अर्थ पे आके हमला करते इंसानों पे और अपने पावर सोर्स को बढ़ाने लगते। जब डॉक्टर हार्पर उस बच्चे के डीएनए को उस ब्लू कलर के गोले के पावर सोर्स के अंदर डालता है तो उसे पता चलता है कि उसका खून इस तरीके का है जिससे कि वो एलियंस के अंदर की सारी चीजें चेंज कर सकता है, यानी कि उन्हें ठीक कर सकता है, जैसे कि जेरेड के साथ हुआ था। जेरेड ने अपने दिमाग पे कंट्रोल रखा था, इसी के कारण वो अभी भी इंसानों की मदद कर रहा था। यही कारण था कि अब जो ये बच्ची हुई है उसके ब्लड के अंदर भी एक ऐसा इम्यून सिस्टम है जिससे कि वो बाकी सारे एलियंस को भी ठीक कर सकती है। मार्क चाहता था कि उसका बेटा ट्रेंट भी पहले के जैसा ठीक हो जाए, जिसके बाद अब सभी लोग मिलकर प्लान बनाते हैं। वो उस बच्ची से मिले ब्लड के सैंपल को इसी गोले के अंदर इंजेक्ट करके एलियन शिप के अंदर डालने वाले थे, जिससे कि वहाँ पे ब्लास्ट होगा और वहाँ पे जितने भी एलियंस जिनके अंदर इंसानों का दिमाग लगा है उनके अंदर पुरानी यादें वापस लौट आए। और यही कारण था कि लीडर नहीं चाहता था कि वो लड़की इंसानों के हाथ लग जाए ताकि एलियंस वापस से इंसानों के अंदर बदल जाए। सुआ और कनाया अगले दिन जब बाहर निकलते हैं तो इनके सामने एक बहुत बड़ा एलियन था जो कि इन्हें मारने वाला था। कनाया फुल तेजी से भागती है और उसे उस जगह पे लेके आती है जहाँ पे लैंड माइंस लगे थे। उस एलियन को मारने के चक्कर में बेचारी कनाया खुद भी मारी जाती है। इस बड़े से ब्लास्ट के चक्कर के अंदर एलियन के लीडर को पता चल जाता है कि वो बच्ची आखिर कहाँ पर होगी, जिसके बाद वो अपनी पूरी एलियन फोर्स को भेजता है उसी जगह पे। अब मार्क के पास में भी सिरम था जो कि आगे बढ़ने लगता है। बाकी सारे लोगों के पास में भी बॉम्ब थे जो कि एलियंस को मारने लग रहे थे। पता चलता है कि जो एलियंस का लीडर था वो एक बहुत बड़े से सूट के अंदर आ जाता है और खुद उस लड़की को ढूंढने के लिए निकल जाता है। दूसरी तरफ बाकी सारे लोग एलियन से फाइट कर ही रहे थे। एलियन के पास में वही सिरम था जिसे लेके वो एलियन शिप के अंदर चला जाता है। जैसे ही मार्क उस गोले के अंदर सिरम इंजेक्ट करता है तो वो गोला ब्लू कलर से रेड कलर में बदल जाता है। इधर वो उस गोले को शिप के अंदर डाल के ब्लास्ट करने ही वाला था, तभी वहाँ पे एक एलियन आके उस पर अटैक करने लगता है। इस फाइट के चलते हुए उस एलियन की नजर मार्क की उस रिंग के ऊपर पड़ती है जो कि नीचे गिर गई थी और तभी वो एलियन वहाँ पे रुक जाता है। पता चलता है कि वो एलियन और कोई नहीं बल्कि ट्रेंट था, यानी कि मार्क का बेटा, और उसकी यादें वापस आने लगी थी। मार्क अपने बेटे को लेके बहुत खुश था। इसी के साथ वो उस रेड कलर के गोले का एक बहुत बड़ा ब्लास्ट करवाता है, लेकिन ये सारी चीजें एलियंस का लीडर देख लेता है। जैसे ही कैनन ब्लास्ट होने वाला था उससे पहले वो शिप से उस कैनन को बाहर निकाल के फेंक देता है। टैलेंट जब ये चीज देखता है तो वो खुद भी एक बहुत बड़े सूट के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है और उसके बाद में एलियंस के लीडर से भिड़ जाता है। यहाँ पे एक बहुत बड़ी फाइट होती है इन दोनों के बीच में। पता चलता है कि वो बच्ची आगे बढ़ती है और कैनन का हिस्सा जो कि डीएक्टिवेट हो गया था अपनी पावर से उसे एक्टिवेट कर देती है। एलियंस का लीडर आगे बढ़ता है उस बच्ची को रोकने के लिए, लेकिन ट्रेंट उसे रोक लेता है। ट्रेंट के हाथ में वो बड़ा सा कैनन था और उसी कैनन से वो फायर सीधा लीडर के ऊपर करता है। एलियन के लीडर का सर फट चुका था जिससे कि वो वहीं पे मर जाता है। वो कैनन बाद में जाके सीधा शिप से टकराता है, जिससे कि अब वो पूरी शिप ट्रांसफॉर्म होना शुरू हो जाती है और रेड कलर में बदल जाती है। एलियंस के सर में जो इंसानों का सर लगा था वो वापस से अब इंसानी यादों से भर चुका था। ये सब अब एलियंस नहीं थे बल्कि असली इंसान थे, बस उनकी बॉडीज नहीं बदली थी।
मार्क उस बच्ची को अपनी बीवी का नाम देता है रोज। ट्रेंट अब रोज के साथ में उसी एलियन शिप के अंदर चला जाता है, जिसके बाद कहानी सीधा दस साल आगे की दिखाई जाती है। रोज अब काफी बड़ी हो चुकी थी और अभी भी ट्रेंट उसके साथ ही रहता था। ये लोग मिलकर एक बहुत बड़ी प्लानिंग करते हैं, स्पेस में जाके बाकी के एलियन शिप को ब्लास्ट करने वाले थे ताकि बाकी सारे एलियंस कभी भी अर्थ पे ना लौटे। लेकिन आगे जाके इनके साथ क्या होता है इस चीज का सस्पेंस छोड़ के ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो क्या आखिर रोज एलियंस के साथ मिलके बाकी एलियन शिप को उड़ा पाएगी या फिर वो भी एक एलियन ही है? ये सारी चीजें तो गाइस हमें इस ट्रायोलॉजी की आखिरी मूवी में पता चलेगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से इस ट्रायोलॉजी के थर्ड पार्ट में। तब तक के लिए टाटा।